दर्शकों, जब से दिल्ली के अंदर शीला दीक्षित को प्रदेश अध्यक्ष बनाया गया है, देखने में आ रहा है कि जो पुराने कांग्रेसी हैं उनमें कहीं ना कहीं ऊर्जा उत्पन्न हो गई। हमारे बीच में डे-, डेलीगेट हैं दीपक अरोड़ा साहब, जो इनको डीके कहते हैं। सर, क्या कहना चाहेंगे? सबसे पहले तो क्या शुभकामना देना चाहेंगे शीला जी के दिल्ली प्रदेश अध्यक्ष बनने पर?
मैं आदरणीय हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी जी के द्वारा शीला दीक्षित जी को दोबारा अध्यक्ष बनाने पर और एवं कार्यकारिणी अध्यक्ष हारून यूसुफ जी को, देवेंद्र यादव जी को, राजेश ललोटिया जी को बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं, जो कि दिल्ली के अंदर congress तो काफ़ी आगे जा रही है और आने वाले समय में लोकसभा लोकसभा के जो चुनाव होंगे उसमें बहुत भारी सातों की सातों सीटें हम जीत के आएंगे।
जी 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 जी। चुनाव जी। चुनाव आ रहे हैं, शीला जी का दिल्ली प्रदेश अध्यक्ष बनना कहाँ तक सही मानते हैं आप लोग?
बहुत बढ़िया डिसीजन है, बहुत बढ़िया सही लिया है, इस टाइम ज़रूरत थी।
जी जी।
आने वाले जो लोकसभा के चुनाव आ रहे हैं इसमें कांग्रेसियों को एक रीढ़ की हड्डी, जो congress की हड्डी जो मानी जाती है, उन्हें इतना उत्साह है कि आने वाली सातों सीटें हम जीत के दिखाएंगे।
जी। जी। दीपक जी, दिल्ली के अंदर modi सरकार से आप मुकाबला मानते हैं या केजरीवाल सरकार से?
नहीं, मुकाबला तो देखो modi जी से ही होगा।
जी
केजरीवाल तो आपको पता है झूठे वादे, झूठी बातें करके एक तरफ उन्होंने जनता को गुमराह तो करा ही करा, साथ में उन्होंने आपको पता है हर जगह जो भी है कि हम कुछ नहीं कर सकते, हम ये कर रहे हैं, हम मोहल्ला क्लिनिक बनाया है, ये जो कि काम कहीं कुछ भी नहीं हो पा रहा, आवाम जनता दुनिया परेशान है।
जी जी जी। जनता को गुमराह किया, जी। जी जी जी।
और रही बीजेपी की एमसीडी की जो दो है, वो है, उसमें आप देख लीजिए जितने भी दुकानदार हो गया, रेड़ी पटरी वाले हो गए, सब दुखी हैं।
जी। जी। दीपक जी, आप कहाँ तक मानते हैं कि arvind kejriwal ने शीला दीक्षित को बदनाम करने में कोई कसर नहीं छोड़ी, जो ऑटो पे प्रचार करा के मैं ईमानदार शीला बेईमान?
वो तो झूठे हैं ही। उस टाइम उन्होंने लोगों को सपने दिखाए कि मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा।
जी।
क्या करा बताओ?
जी।
कुछ करा उन्होंने?
कायदे में माफी मांगनी चाहिए उन्होंने शीला दीक्षित को, क्या नाम है, बेईमान साबित करने की कोशिश।
बिल्कुल माफी नहीं। इस लोकसभा के चुनावों में जनता दिखा देगी कि झूठे वादों से कभी भी कोई नहीं जीत सकता।
जवाब जी। जी
congress ने हमेशा काम किया है, congress काम के मुद्दों पे ही जीतती है और आगे congress ही इस दिल्ली का भला कर सकती है।
जी। मतलब जी। वही बात करें शीला दीक्षित को, वो दस दिन में जेल भी भेजने वाले थे, उनके पास कह रहे, वो उनका कहना था घोटालों की फाइल है।
कुछ नहीं है, ये सब ये सब जुमलेबाजी है arvind kejriwal के, और कुछ नहीं है।
जी।
पहले चाहा कि हम गठबंधन कर ले, गठबंधन करके हमें congress को ख़त्म करना चाह रहा था, बड़ा बड़ा बढ़िया डिसीजन लिया ऊपर वालों ने कि कोई गठबंधन नहीं होगा, congress जिंदा है।
जी। जी। जी।
congress आज की तारीख में आप लगा लो, जिस टाइम इन्होंने विधानसभा के इलेक्शन हुए थे इन्होंने आठ परसेंट पे पहुंचा दी थी, आज congress जो है तीस परसेंट से ऊपर है, तो congress जीतेगी, कौन जीतेगा?
जी। जी। मौजूदा सांसद के बारे में क्या कहना है, मनोज तिवारी के बारे में?
कुछ नहीं है। उन्हें तो लोग बागों ने आज, मैंने आज ही टीवी में भी देखा और फेसबुक पे भी देखा, लोगों ने लिख रखा है कि मनोज तिवारी को ढूंढने पर उचित इनाम दिया जाएगा।
जी। जी। जी, जी, जी।
अब कहाँ है मनोज तिवारी, अपना गाने वाने में मस्त है, अपना वहीं रहे, बढ़िया रहेगा।
तो कुल मिलाकर के कोई विकास नहीं हुआ, वापसी जनता congress पार्टी के साथ जुड़ने को तैयार है।
नहीं, विकास हुआ कहाँ है आप ये बता दो। एक मुद्दा उठा लो आप यमुना पार के अंदर जो भी देन है, सारे जो फीते काटे जा रहे हैं वो congress की देन है।
जी। जी।
congress के समय से जो भी काम हो रहे हैं वो फीते ये काट रहे हैं। इन्होंने इनका नया काम क्या है? कुछ भी नया काम नहीं है।
इन्होंने धोखा देने के अलावा कुछ नहीं करा, केवल गुमराह किया।
सिर्फ सिर्फ लो जनता को जुमलेबाजी, धोखा देना इनका काम है।
जी।
आप कहीं भी उठा के देख लीजिए, हम ये कर रहे हैं, पहले एलजी नहीं करने दे रहा जी, फलाना नहीं करने दे रहा जी।
जी।
आप लोग दावे कर रहे हैं कि अस्पतालों में ये काम हो रहा है, आप दावे कर रहे हैं स्कूलों में ये काम हो रहा है।
जी।
कौन कहाँ पे हो रहा है स्कूलों में काम? क्या स्कूल पहले नहीं बने हुए थे? स्कूलों में पुताइयाँ वुताइयाँ हो रही हैं, क्या पहले पुताइयाँ नहीं होती थी? क्या पहले टीचर मास्टर लोग काम नहीं करते थे?
जी। जी।
क्या बच्चे पहले रिजल्ट अच्छे नहीं आते थे?
जी।
और जब से इनकी सरकार आई है वो रिजल्ट डाउन हुआ है।
चालू हुआ है।
दसवीं का और बारहवीं का रिजल्ट देख लें, डाउन हुआ है, ऊपर नहीं गया है।
जी। दीपक जी, ऐसे में आपको क्या लगता है, क्योंकि दिल्ली के अंदर अगर हम बात करें तो आपस की गुटबाजी के चक्कर में कहीं congress को नुकसान ना हो?
नहीं नहीं, गुटबाजी नहीं है। मैं बताता हूं आपको क्या होता है। congress के अंदर भाई वर्कर का मनोबल थोड़ा सा टूट गया था, लेकिन अजय माकन जी के टाइम में भी congress उभरी है, ऐसी बात नहीं है अजय माकन जी के टाइम में congress उभरी है, लेकिन शीला जी को लोग बाग याद कर रहे हैं।
जी।
पुराने वो पंद्रह साल जो पीछे वाले जो पंद्रह साल हैं, जो विकास हर जगह विकास हुआ है, उसको याद करते हुए शीला दीक्षित को हम कांग्रेसियों में उत्साह बढ़ गया है।
जो काम हुए, जो विकास हुआ है। आज व्यापारी कितना खुश है?
व्यापारी कहाँ खुश है भैया? व्यापारी परेशान है। पाँच पाँच साल से लोग अपनी जेबों से पैसे खा रहे हैं, घरों से खा रहे हैं, प्लॉट बेच के खा रहे हैं।
जी। जी।
व्यापारी दुखी है।
ऐसे में जन
सिर्फ कुछ जो जमा पूंजी वाले जो बड़े हैं, जो रिलायंस वाले हो गए, टाटा बिरला वाले हो गए, इन अडानी हो गए जिन्हें लाल किला दे दिया, ठीक है जी, वो लोग खुश होंगे।
टाटा बिरला, अडानी, जी। जी।
आम जनता के लोगों से पूछो, कोई अपने घर से खा रहा है, कोई प्लॉट बेच के खा रहा है, धंधा पानी से जो बेचारा मजदूर है वो एक टाइम की रोटी खा पा रहा है, दो टाइम की रोटी नहीं मिल रही उसको।
जी। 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 कुल मिला के खाने के भी लाले पड़ गए।
देख लो आपके सामने है, खुला देख लो, दिल्ली क्या पूरे हिंदुस्तान में तर्राई तर्राई मची है। और हम तो राहुल गांधी जी के नेतृत्व में और congress पार्टी के नेतृत्व में हर जगह congress सरकार आने वाली है।
जी।
congress कार्यकर्ता खड़ा हो चुका है। अब आने वाले टाइमों में congress का कार्यकर्ता और जनता जान चुकी है कि congress के अलावा इस देश को कोई नहीं संभाल सकता।
कुल मिला के अच्छे दिन जाने वाले, बुरे पुराने दिन वापसी आने वाले हैं।
अच्छे दिन modi जी ने डायलॉग मारा था, अच्छे दिन आएंगे, अच्छे दिन पहले भी थे।
जी। जी। जी।
इन्होंने साढ़े चार पांच साल के अंदर जो बुरे दिन कर दिए ना, अब congress की सरकार आएगी तो अच्छे दिन आएंगे।
जी।